नमस्कार, मेरा नाम है साजेब और आप देखना शुरू कर चुके हैं next nine news nation. Bengal की सियासत में आग उस वक्त लग गई जब पार्थ चटर्जी के घर से लगभग पचपन सौ करोड़ रुपए कैश बरामद होता है। अर्पिता मुखर्जी जो उनकी साथी थी वो इन सब चीजों में उनका साथ देती थी, उनके कैश को छुपाने का काम करती थी। उसके बाद ई डी ने जो है पार्थ चटर्जी पर अपना शिकंजा कस दिया। पार्थ चटर्जी पर शिकंजा कसते ही मानो टी एम सी के खेमे में आग लग गई। टी एम सी के खेमे का हर नेता जो है अब ई डी और सी बी आई के डर और खौफ से घर में छुपा बैठा। जो बाहुबली नेता कहे जाते थे वो भी ई डी के समन के बाद ई डी कार्यालय जाने से डर रहे थे। लगातार ई डी उन्हें बुलावा भेज रही थी, लेकिन वो ई डी के पास नहीं जा रहे। mamata banerjee के नेता जो भाजपा से आकर टी एम सी में शामिल हुए थे उनकी भी हालत खराब थी। कृष्ण कल्याणी को भी ई डी ने नोटिस जारी कर दिया था। नोटिस जारी करने के बाद पूरे बंगाल में टी एम सी के खेमे में आग लग गई। टी एम सी की स्थिति छत विछत हो गई। उसके बाद mamata banerjee ने सोचा कि अगर अभी इसका निदान नहीं निकाला गया तो सत्ता तो जाएगी ही, ऊपर से उनकी सफेद साड़ी पर दाग लग जाएगा। सफेद साड़ी पर लग जाने वाले इस दाग को मिटाने के लिए वो प्रधानमंत्री से मुलाकात करती हैं। चर्चों का बाजार गर्म होता है कि आखिर उस प्रधानमंत्री के पास कैसे गई ममता जिन्होंने जिनको उन्होंने राक्षस बताया। क्यों उस राक्षस से मिलने गई ममता, और उसी वक्त जब उनके मंत्री पर ई डी का शिकंजा कसा हुआ। बीस मिनट की बंद कमरे की ये मुलाकात काफी खास थी। इसमें क्या चर्चा हुई इसकी किसी को कानो कान खबर नहीं। लेकिन जब टी एम सी के प्रवक्ता से इस बारे में पूछना चाहा तो उन्होंने कहा कि जी एस टी उनके राज्य में कम करने के मुद्दे को लेकर mamata banerjee की उनसे मुलाकात हुई। उसके बाद भी लगातार जो है लोग कह रहे थे कि mamata banerjee जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पार्थ चटर्जी के मुद्दे को लेकर के मिली है कि केंद्र सरकार उन पे कुछ रियायत करे। लेकिन इन सारे इल्जामों को mamata banerjee ने सिरे से खारिज कर दिया, उनके प्रवक्ता ने सिरे से खारिज कर दिया। अब बंगाल की सियासत में एक और खौल आ गई है और खौल उस वक्त आई जब mamata banerjee भाजपा के पूर्व राज्यसभा सांसद subramanian swamy से मिलने पहुंचे। आधे घंटे की ये खास मुलाकात में क्या बातचीत हुई ये कहना मुश्किल है, लेकिन जब प्रधानमंत्री मोदी से मिलने के बाद भी mamata banerjee बंगाल पहुंची थी तब ई डी तब भी अपना शिकंजा कसने में कोई कमजोरी नहीं दिखा रहा। उसके बाद आ, कल mamata banerjee ने गुरुवार को आ, पैच और गुरुवार को mamata banerjee subramanian swamy से मिली। जी हाँ, आधे घंटे की ये मुलाकात काफी खास थी। इस मुलाकात में क्या कुछ चीजों को लेकर के चर्चा हुई, ये सारी बातें अभी काफी ज्यादा चर्चे में नहीं आई है। लेकिन भाजपा के नेताओं से mamata banerjee का इस तरीके से मिलना कई सारे संकेतों को दर्शाता है। उनकी शैली पर कई सारे सवालिया निशान खड़े करता है कि आखिर mamata banerjee अचानक से उस भाजपा के इतने करीब क्यों चली। एन डी ए की उम्मीदवार जो थी राष्ट्रपति पद की, उसमें भी उन्होंने यशवंत सिन्हा का हाथ छोड़कर द्रौपदी मुर्मू का हाथ थाम लिया। क्या इस सियासी खौल का कारण ये तो नहीं कि लगातार ममता के जितने भी काले कारनामे हैं वो बंगाल में ई डी खोलते जा रही है और उससे बचने के लिए ममता केंद्र का समर्थन चाह रही है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तब तक के लिए बने रहे और देखते रहे नेक्स्ट नाइन न्यूज।